हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pacer Point में तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में बात करेंगे ITI first year model paper third के बारे में हम बात करेंगे। Module paper थर्ड की अगर हम बात करूँ क्वेश्चनों में तो इसमें सोल्डरिंग, जॉइंट और वाइंडिंग संबंधित क्वेश्चनों के बारे में इसमें डिस्कशन करेंगे, यानी कि जॉइंट से संबंधित क्वेश्चन आ जाएंगे इसमें और सोल्डरिंग और वाइंडिंग से संबंधित इसमें कुछ क्वेश्चन दिए, उन क्वेश्चनों के बारे में इस क्लास में हम डिस्कशन करेंगे। इसके पहले जो लास्ट क्लास थी Module Paper सेकंड, उसमें टोटल तैंतीस क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन किया था। इस क्लास में हम टोटल बावन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। और जितने भी साथी क्लास से जुड़ चुके हैं, प्लीज़ सभी से निवेदन है कि क्लास का जो वीडियो का जो लिंक है वो अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और जितने भी साथी नए पहली बार जो क्लास देख रहे हैं, चैनल से पहली बार जुड़े हैं, वो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी क्लास के अंत तक जरूर बने रहे। तो बिना टाइम को आए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी सभा। तो पहला क्वेश्चन है अपना, बत्तीस एम्पियर रेटेड केबल की धारा वहन क्षमता क्या होगी यदि पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज से सुरक्षित किया गया हो। देखो यहाँ पर क्वेश्चन दिया बत्तीस एम्पियर रेटेड केबल की आ, केबल है उसकी आपको धारा वहन क्षमता ज्ञात करनी है। और यहाँ पर फ्यूज़ का देखो क्या नाम है, फ्यूज़ दिया हुआ किट कैट फ्यूज, रिवायरेबल फ्यूज, और रिवायरेबल फ्यूज यानी पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज, रिवायरेबल फ्यूज अर्थात किट कैट फ्यूज आ गया। तो दोस्तों पहली बात तो इसमें जो डाटा दिया है वो डाटा पूरा दिया हुआ नहीं है, यानी डाटा अपूर्ण डाटा दिया हुआ है। और इसको समझने के लिए देखो आपने देखा हो कई यूट्यूबर वगैरह इसके डायरेक्ट जो आंसर आपको दे दिया गया है, यानी छब्बीस एम्पियर आपको बता रहे हैं, लेकिन एक ऑथेंटिक जो इसका आंसर है वो मैं मान सकता हूँ छब्बीस एम्पियर इसका ऑथेंटिक आंसर नहीं है। देखो होता क्या है, जैसे कि मैं बात करूँ सी I T S या फिर I T I के जो एग्ज़ाम है, जैसे सी I T S या फिर I T I के जो एग्ज़ाम है और जो भारत के पी डी एफ जो क्वेश्चन डले हुए हैं उनमें जो आंसर मान रखा है, जो पीडीएफ में जो आंसर मान रखा है बोर्ड भी वही आंसर मान रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग अपने को आंसर क्या देना है, छब्बीस एम्पियर। अब बात को इसको सिद्ध करें, जो अपने को पता है किस तरह से, तो छब्बीस एम्पियर किस तरह से है, तो अपन थोड़ा हटके चलते हैं कोस फाई, शक्ति गुणांक की मैं बात करूँ तो कोस फाई बराबर होता है आर बटा जेड। कोस फाई बराबर क्या हो गया, आर बटा जेड। ये तो अपना रेजिस्टेंस हो गया और ये अपना इंपिडेंस हो गया। और सामान्य कोस फाई के बाद शक्ति गुणांक की बात करूँ, शक्ति गुणांक कितने प्रकार, तीन प्रकार, इकाई, लेगिंग और लीडिंग। सामान्य तो जो पावर फैक्टर होता है वो कितना होता है, जीरो पॉइंट आठ। कितना दोस्तों, जीरो पॉइंट आठ। तो यहाँ पे जो ये क्वेश्चन है इसको अपन कोस फाई के हिसाब से सोल्व करेंगे। किस हिसाब से सोल्व करेंगे, कोस फाई के हिसाब से सोल्व करेंगे। तो यहाँ पर कोस फाइव बराबर हो गया आर बटा जेड, और सामान्यतः जो पावर फैक्टर होता है वो कितना होता है जीरो पॉइंट आठ, तो बत्तीस गुणा जीरो पॉइंट आठ, जब इसको सोल्व करते तो आठ या चौबीस पच्चीस, लगभग यह मान आता है आपका पच्चीस पॉइंट पाँच यानी पच्चीस एम्पीयर के आसपास ये मान आता है। तो यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, जो है सी ऑप्शन है राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना एस डब्ल्यू जी से, स्टैंडर्ड वायर गेज। S W G से तार का आकार मापने की प्रास क्या है। तो यहाँ पर एक एस डब्ल्यू जी का डायग्राम देखते हैं अपन, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। यहाँ पर देखो इसके प्रास मापने का, तो इसके जो खांचे हैं कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, जीरो से, और कहाँ पर एंड हो रहा है थर्टी सिक्स। तो वापस क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे क्या दिया डी ऑप्शन, जीरो से छत्तीस, तो राइट आंसर क्या हो गया अपना डी ऑप्शन, यानी कि खांचे प्रास क्या होती है जीरो से छत्तीस खांचे होते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए टोटल खांचे, टोटल खांचे कितने होते हैं, तो टोटल खांचे होते हैं इसमें सैंतीस। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एस डब्ल्यू जी जो स्टैंडर्ड वायर गेज है इसमें सबसे बड़ा आकार किस नंबर के खांचे का होता है, तो सबसे बड़ा आकार किसका होता है, जीरो नंबर के खांचे का, और छत्तीस नंबर सबसे कम न्यूनतम मान किसमें होता है आकार व्यास छत्तीस नंबर का। अगला क्वेश्चन है अपना, इस तार जोड़ का नाम क्या है, what is the name of the wire joint. आपको इस जो जॉइंट दिया हुआ है, डायग्राम दिया हुआ है, इस जॉइंट का आपको नाम बताना है। और जैसे अपने क्लास में डिस्कशन किया था तो उसमें अपन ने पढ़ा था ब्रिटानिया टी जॉइंट और टी जॉइंट, दो प्रकार के जॉइंट यानी कि ब्रिटानिया और टी जॉइंट, वो सेम इस तरह का, लेकिन उसमें क्या था, इसमें इन डायग्राम में और आप उन डायग्रामों में देखोगे तो इसमें आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिख रहा होगा। यहाँ पर जो है वायर इस तरह से घुमावदार है, यानी कि वायर जो अपन एक्सटर्नल जो उपभोक्ता को जिस वायर से कनेक्शन दे रहे हैं उस वायर को अपन ने यहाँ पर जो है बीच में क्या दे दी, उसमें एक घाट के रूप में उसे देकर फिर उसको वायर के लपेटा गया। तो इस तरह से जो बल दे के इस तरह का जो डायग्राम है वो किस में हो जाएगा, तो यहाँ राइट आंसर की बात करूँ तो बी इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, नोटेड टेप जोड़। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। तो क्वेश्चन नंबर चार है, गैल्वनीकृत लोहे के लिए किस प्रकार के सोल्डरिंग फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। देखो यहाँ गैल्वनीकृत लोहे, गैल्वनीकृत लोहे के लिए किस प्रकार का सोल्डरिंग फ्लक्स में फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों कहीं आपसे कहे कि सर इनको याद करने के लिए, तो देखो ये क्या है कि जो क्वेश्चन है इनको डायरेक्ट फंड आपको डायरेक्ट याद रखने हैं, डायरेक्ट याद रखने हैं। जैसे कि आ, मैं बात करूँ, मैं आपका जिला कौन सा है, तो जैसे कि आप जयपुर से हो तो आप बताओगे कि सर हमारा जिला जयपुर है, दौसा से तो आप बताओगे दौसा है, भरतपुर से तो इस तरह से आप जो है आपका जिला या फिर आपका जो फादर्स नेम या फिर राजधानी वगैरह जो भी आपसे पूछे तो आप सीधे सीधा आंसर दे दोगे। तो उसी तरह से आपको इसको भी ध्यान में रखना है कि जो गैल्वनीकृत लोहे के लिए किस प्रकार का सोल्डरिंग फ्लक्स काम लेते हैं, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल काम में लेता है। और रोजिन, जस्ता और सोल, अमोनिया, इनके बारे में अपने पढ़ चुके हैं विस्तार पूर्वक, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर पाँच। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है, मात्रा उत्पादन, मात्रा उत्पादन में टिनिंग कार्य हेतु कौन सी सोल्डरिंग विधि प्रयोग में किया जाता है? क्वेश्चन नंबर पाँच, तो मात्रा उत्पादन में टिनिंग कार्य हेतु, देखो टिनिंग कार्य हेतु हो गया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर ए ऑप्शन इसका, डीप सोल्डरिंग। अब देखो सोल्डरिंग जब करते हैं तो सोल्डरिंग की चार विधियाँ होती है, सोल्डरिंग की चार विधियाँ होती है। पहली टिनिंग, पहली विधि टिनिंग, फिर होती है टेकिंग, टिनिंग, टेकिंग और फ्लोटिंग, ठीक है, तीन विधियां। अब टिनिंग, टेकिंग और जो फ्लोटिंग होती है इनमें होता क्या है कि शुरुआत में टिनिंग की जाती है, फिर टेकिंग और फिर फ्लोटिंग विधि इसमें की जाती है। तो ये सोल्डरिंग करने की विधियां होती है। अगला क्वेश्चन है केबल से संबंधित, इस भूमिगत केबल में एक्स से अंकित भाग का नाम क्या है? What is the name of the part marked as X in the underground and UG cable? आपको अंडरग्राउंड केबल है उसमें जो एक्स इन दिया हुआ है उसका आपको नाम बताना है। तो बेंडिंग, आर्मरिंग, लेड शीथ और कागज कुचालक, इनमें से आपको नाम बताना है। तो ये क्वेश्चन तो अच्छी तरह से अपन एक डायग्राम के माध्यम से और ट्रिक के माध्यम से पढ़ा, तो फटाफट दोस्तों इसका जो आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तब तक मैं एक डायग्राम के ऊपर चलता हूँ और इसमें आप अगर अभी भी आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ आप देख सकते हो, पहला दिया सर्मिंग, आर्मरिंग, बेंडिंग, लेड और इंसुलेशन और कंडक्टर। इसको अपन ने ट्रिक दी थी S A B L I C, सब एल आई सी करो। एस से सर्विंग हो गया, ए से आर्मरिंग हो गया, बी से बेंडिंग संस्तरण, एल से लेड का और शीशा का और, और आई से इंसुलेशन और सी से कंडक्टर। अब देखो यहाँ पे कौन सा दिया हुआ है इसमें क्वेश्चन नंबर छः में, यहाँ पे एस ए बी बेंडिंग, तो क्या हो गया अपना right answer B A option अपना राइट आंसर। अब जरूरी नहीं है कि इसमें बेंडिंग दिया उसमें यहाँ भी एक्स दे सकता है या फिर यहाँ भी एक्स दे सकता है, तो कई सब कोई सा भी आपसे पार्ट पूछ लिया पूछ सकता है। तो आपको पता है ही कि जो ट्रिक है वो ट्रिक क्या है, सब एल आई सी करो। ट्रिक मैं यहाँ फिर लिख देता हूँ, तो ट्रिक आप याद रखना एस ए बी, सॉरी इसको थोड़ा सा इस तरफ से लिखते हैं, S S A B L I C, सब एल आई सी करो। यहाँ से आप याद रखो एस ए बी, तो एस ए बी S A B sub L I C करवाओ, इससे आप याद रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात। यहाँ पे आपको X L P E cable की जो है फुल फॉर्म आपसे पूछी हुई, यानी कि what is the full form of X L P E cable. तो एक्स एल पी ई जो है, एक्स एल पी ई केबल का आपको यहाँ पूर्ण नाम में बताना। तो यहाँ हो गया, इसका पूर्ण नाम होता है क्रॉस लिंक्ड पॉली एलिथिन। तो ऑप्शन देखते हैं cross link X cross link polyethylene. तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, C option is a right answer. दोस्तों अगला क्वेश्चन की बात करते हैं और अगला क्वेश्चन अपना आठ नंबर क्वेश्चन, भूमिगत केबल में सर्विंग परत का उपयोग क्या है। तो सर्विंग परत यह सबसे ऊपरी परत होती है। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूं सर्विंग परत, यह आर्म रिंग से क्या होती है, ऊपर की परत होती है। सर्विंग कहाँ से, सर्विंग परत आर्म रिंग से ऊपर, और इसका उपयोग क्या होता है, तो वायुमंडलीय नमी वगैरह से सुरक्षा करते है अपना, ठीक है। तो यहाँ ए ऑप्शन है केबल को नमी से बचाना कार्य करती है, लेकिन यहाँ पर सर्विंग परत का सर्वोपरि कार्य देखना है, केबल को यांत्रिक चोट से कौन बचाता है, आर्म रिंग, ये भी नहीं होगा इसका। धात्विक संरक्षण से बचाओ, ये भी नहीं होगा। प्रो प्रोटेक्ट आर्मिंग, देखो इसमें क्या होता है कि डी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि जो आ, केबल है उसको वायुमंडल से सुरक्षा प्रदान करती है, नमी वगैरह से जो वायुमंडलीय से उसे सुरक्षा प्रदान करती है। तो ऑप्शन अपना डी यहाँ क्या हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ है, लूप टेस्ट में भूमिगत केबल किस प्रकार के दोष के स्थान को ज्ञात किया जाता है। यहाँ पर नाइन नंबर क्वेश्चन देखना है। और लूप मुर्रे टेस्ट जो होता है भूमिगत केबलों में क्या क्या काम लेते हैं, लघु परिपथ दोष के लिए, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर दस, उत्पादन संयंत्रों में किस प्रकार की केबल बिछाने की विधि का उपयोग किया जाता है, हवा में रेक, यहाँ पर हो जाएगा डायरेक्ट बी ऑप्शन। देखो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनका आपको डायरेक्ट जो है उनके आंसर आपको याद रखना है। अब देखो ये सीधे सीधे क्वेश्चन है, इसके क्वेश्चन को पढ़ने से पहले मैं बात करूँ, जब अपन ने चालक, कुचालक और अर्धचालक का जब लेसन पढ़ा था, यानी कि कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और इंसुलेशन कंडक्टर, ये तीन टॉपिक जब पढ़े थे अपन ने, तो अपन ने इनकी सारणी पढ़ी थी कि जो आखिरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन है, चालकों की तो कितने रहेंगे, चार से कम, आखिरी में चार से कम, और जो अर्धचालक है उनमें कितने रहेंगे, चार, और जो कुचालक है, इंसुलेटर है, उनके में चार से आठ तक, मैक्सिमम कितने होंगे, आठ। तो चालक पदार्थ है तो उनकी तो आखिरी कक्षा में तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो सकती है, यहाँ पर बात करें एक, दो या तीन, इनमें से हो सकती है। जबकि अर्धचालकों में हमेशा कितनी रहेगी? चार। जबकि कुचालकों में हो सकती है पाँच, छः, सात और आठ। ये इलेक्ट्रॉनों का एक विन्यासी कक्षाओं में इतने आखिरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या ये हो सकती है एक, दो, तीन चालकों के अंदर। अब बात करें क्वेश्चन के अंदर, तो तांबे के परमाणु के आबंध चक्कर में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि जो आखिरी कक्षा उसमें आपको जो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपको बताना, जो लास्ट कक्षा उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपको बतानी है। तो देखो यहाँ पर ये हो गया परमाणु का एक डायग्राम, प्रोटॉन की संख्या उनतीस, न्यूट्रॉन की संख्या चौंतीस। तो इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं इसमें? उनतीस इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं तांबे में? उनतीस, और न्यूट्रॉन चौंतीस न्यूट्रॉन होते हैं इसमें, है ना। और आखिरी कक्षा में देखो ये जो ग्रीन कलर की है ये क्या होगा इसकी आखिरी कक्षा, और इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन। तो एक किस ऑप्शन में था? अपना ए ऑप्शन में। तो क्या हो गया इसका right answer? A option is right answer. अब देखो यहाँ पर इसकी हम बात करें क्वेश्चन की, परमाणु की कक्षाएं, तो कक्षाओं की बात करूं तो पहले के, एल, एम, एन। अब देखो इसका जो फॉर्मूलों का जो विन्यास होता है वो होता है टू एन स्क्वायर फॉर्मूले से। किससे होता है? टू एन स्क्वायर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो है इलेक्ट्रॉनों का कक्षाओं में विवरण होता है। अब जैसे पहली कक्षा की बात करूं तो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो टू एन, तो यहाँ पर अपन देखो इसको ध्यान से देखना दोस्तों, दो गुणा एन, कक्षा कौन सी है? पहली कक्षा, तो एक, ठीक है। अब टू एन स्क्वायर दो, एक को एक से गुणा किया तो कितना आएगा? एक, और यहाँ पे लास्ट में कितना आया? दो। तो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे? दो इलेक्ट्रॉन। अब बात करें एल कक्षा, तो वही टू एन स्क्वायर, दो गुणा दो का स्क्वायर, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो वही एम दो गुणा तीन का स्क्वायर, तीन तिया नौ, नौ दूनी अट्ठारह, एन दो का स्क्वायर चार, दो गुणा चार स्क्वायर, चार सोलह दूना बत्तीस। इस तरह से जो है परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों का विन्यास होता है, किस तरह से इलेक्ट्रॉन भरे होते हैं। तो आप देखोगे पहली कक्षा में दो हो गए, दूसरी में आठ, तीसरी में अट्ठारह और बत्तीस, इस तरह से इलेक्ट्रॉनों का विन्यास होता है। और चालकों में चार से कम होते हैं और अर्धचालकों में चार और चार से आठ कुचालक। तो यहाँ जो राइट आंसर वो क्या हो जाएगा? A option is a right answer.
अगला क्वेश्चन है बारह नंबर क्वेश्चन, नियॉन लैंप यानी नियॉन लैंप में विद्युत धारा का प्रभाव क्या कहलाता है? और जिस दोस्त दोस्त का क्वेश्चन आ चुका है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और जितने साथी इस सेशन से पहली बार जुड़े हैं और जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यहाँ क्वेश्चन है नियॉन लैंप से संबंधित, और नियॉन लैंप जो है गैसीय आयनीकरण प्रभाव पर कार्य करता है। नियॉन लैंप या मैं बात करूँ फ्लोरोसेंट लैंप वगैरह, सोडियम वेपर लैंप, तो ये किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? गैस आयनीकरण प्रभाव। तो डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कुचालक प्रतिरोध की इकाई। तेरह नंबर क्वेश्चन है कुचालक प्रतिरोध की इकाई। और जैसे ही क्वेश्चन दिखा और कमेंट बॉक्स में आपके आंसर आने स्टार्ट हो जाने चाहिए, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर दीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। ये खूब पड़ा है कुचालक पदार्थ, और जिसकी आई या मैं बात करूँ जो ITI करके जो तैयारी कर रहा है उसकी सबसे कमजोर से कमजोर तैयारी, तो वो इसका भी राइट आंसर दे देगा। और इसका राइट आंसर क्या होगा? मेगा ओम में। और प्रतिरोध का आपसे यदि आंसर पूछे तो प्रतिरोध का आंसर क्या होता है? ओम। और जब कुचालक या इंसुलेशन रेजिस्टेंस, कुचालक या इंसुलेशन रेजिस्टेंस का बात करें तो किस कितना किस में होता है मान? मेगा ओम में। और प्रतिरोध का सामान्य मात्रक ओम, जबकि सीजीएस मात्रक क्या होता है इसका? अब ओम। सीजीएस मात्रक क्या होता है? अब ओम। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कुचालक रेजिस्टेंस किससे मापा जाता है, तो ये जो होता है मेगर की सहायता से मापा जाता है। और जो ये सामान्य ये किसके सहायता, ओम प्रतिरोध की सहायता से, ओम मीटर की सहायता से मापा जाता है। ठीक है, और मेगर का जैसा होता है कि भूमेगर, और भूमेगर से क्या मापते हैं? अर्थिंग प्रतिरोध का मान मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन, और चौदह नंबर क्वेश्चन की मैं बात करूं तो कौन सा विद्युत उपकरण अधिक अतिरिक्त धारा संरक्षण है? कौन सा उपकरण है विद्युत उपकरण अधिक अतिरिक्त धारा संरक्षण या अधिक धारा का संरक्षण कर सकता है? तो यहाँ कार्ट्रिज फ्यूज हो गया, एमसीबी और बीईडी हो गया, डी ऑप्शन है, हाई एचआरसी फ्यूज। देखो एचआरसी फ्यूज, एमसीबी और कार्ट्रिज ये हो गए महंगे, तो अपना जो राइट आंसर है इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। ठीक है, सामान्य लॉजिक से अपन करें तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट आंसर। और कार्ट्रिज फ्यूज, सॉरी मैं बात करूँ यहाँ पर फ्यूज गुणांक, तो इसका क्या होता है एक पॉइंट एक, इसका एक पॉइंट पच्चीस कुछ ऐसा होता है। और यहाँ पर जो मैं बात करूँ फ्यूज तार का, इसका एक पॉइंट चार से लेकर एक पॉइंट सात तक इसका जो होता है मान होता है ना, एक पॉइंट चार से एक पॉइंट सात तक। तो बी ऑप्शन क्या रहेगा राइट आंसर। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सिरोपरी लाइन में चालक की लंबाई बढ़ाने हेतु किस जोड़ का उपयोग किया जाता है? और जो स्टूडेंट क्लास ले चुका है और उसका क्वेश्चन ये गलत होता है तो उसकी तैयारी करना बेकार है, क्योंकि सिरो जो जॉइंट के क्वेश्चन है हाल ही में जो क्लास थी उनमें जो जॉइंट के क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हुए हैं। तो फटाफट इसका कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर दे दीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। जितने भी जॉइंट है जो दिख रहे हैं इस पर उनके बारे में पूरे अच्छी तरह से पहले पढ़ा चुका हूँ मैं।
जितने भी क्वेश्चन हैं ये चार ऑप्शन दिख रहे हैं, इनके बारे में पूरा विस्तार पूर्वक पढ़ चुके हैं अपन। तो फटाफट आप कमेंट बॉक्स में आप जो आंसर दे दीजिए, और जिसको आंसर पता नहीं है और आंसर दे चुके हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक संख्या में लिंक जो चैनल है उसका लिंक अधिक से अधिक शेयर कीजिए। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन की। सिरों पर लाइन, जो सिरों के ऊपर जो खंभे के ऊपर जो लाइन होती है उसकी लंबाई बढ़ाना है। तो, तो स्कार्फ जॉइंट की अपन बात करें तो स्कार्फ जो जॉइंट जो होता है अर्थिंग के अंदर प्रयोग में लेते हैं। कहाँ प्रयोग लेते हैं? अर्थिंग के अंदर। एल टेप और ब्रिटानिया जोड़ की बात करूँ तो ब्रिटानिया टी जोड़ जो होता है उपभोक्ता को यानी सिरों पर लाइन से उपभोक्ता को कनेक्शन देने के लिए काम लेता है। एल टेप ये भी सामान्य जो उपभोक्ता कनेक्शन, और ब्रिटानिया टी जोड़ ओ सॉरी वेस्टर्न यूनियन जोड़, ये क्या होता है अधिक खिंचाव बल या फिर सिरों पर जो चालक तार है उसकी लंबाई बढ़ाने के लिए जो है इसका प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी ऑप्शन। और किसी दोस्त के, किसी स्टूडेंट, किसी के भी अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर देना, और जो कमेंट बॉक्स जो <clears throat> डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें अपना व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक दिया हुआ वहाँ से आप उनको ज्वाइन कीजिए और वहाँ भी आप कमेंट कर सकते हो, वहाँ से भी आप कोई सॉल्यूशन पूछ सकते हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन है एल्युमिनियम चालकों को सोल्डरिंग करने हेतु किस प्रकार की सोल्डरिंग फ्लक्स काम में लिया जाता है? तो यहाँ केर एल लाइट, बी ऑप्शन अपना राइट आंसर। ज़्यादा देखने की जरूरत इसको है नहीं क्योंकि सबको पता है कि केर लाइट। क्वेश्चन नंबर सत्रह, पिघले हुए सोल्डर को बार बार पिघलाने से क्या प्रभाव होता है? टिन भाग कम हो जाता है, सीधा सीधा है, टिन का भाग कम हो जाता है। A option is right answer. अगला क्वेश्चन है केबल के पीवीसी कुचालक का क्या होगा यदि अत्यधिक धारा लंबे समय तक बहती रहे? जो केबल है उसका पीवीसी कुचालक का क्या होगा यदि चालक जो मानो धारा उसमें अत्यधिक लंबे समय तक बहती रहे तो कुचालक प्रतिरोध घटेगा, सीधी सीधी बात है, तो इसमें ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं। डी ऑप्शन क्या होगा राइट आंसर। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन उन्नीस नंबर, केबल बिछाने की कौन सी विधि सक्रिय क्षेत्रों हेतु उपयोग में की जाती है? सक्रिय क्षेत्र कौन सी बात करें, सक्रिय क्षेत्र तो आपने देखा होगा कि जो रोड वगैरह होते हैं उनके नीचे से जमीन में से पाइप गाड़ के क्या लेते हैं, केबल बिछा देते हैं। तो कौन सी होगी? डक्ट पाइप विधि। B option is right answer. दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, केबल से संबंधित क्वेश्चन है। और केबल की मैं बात करूँ तो यहाँ मैंने आपको जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें यानी कि चौथा या तीसरा क्वेश्चन था उसमें अपने बात की थी केबल के बारे में। तो इसकी एक ट्रिक थी S A B L I C, serving, arming, bending, lead, insulation और कंडक्टर। तो इसके अकॉर्डिंग आप आंसर दे दीजिए, इसका क्या होगा, डी ऑप्शन लेड सी। तो अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे जो डायग्राम है इस डायग्राम के अकॉर्डिंग भी इसका आप राइट आंसर दे सकते हो।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है भूमिगत केबल, रिपीट क्वेश्चन है, भूमिगत केबल किस प्रकार के दोष की जांच करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है? तो कौन सा लूप मरे टेस्ट जो होता है, यानी कि लघु परिपथ दोष, B option is right answer. अगला क्वेश्चन है भूमिगत केबल में, भूमिगत केबल में कौन सा भाग धात्विक कवच से बचा, धात्विक कवच को क्षरण से लीकेज से बचाता है? तो क्या बचाता है? Bending, B option is right answer. अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर, सोल्डरिंग आयरन का उपयोग न करने के समय स्टैंड में क्यों रखाना चाहिए? देखो सोल्डरिंग आयरन क्या होता है, ये जो इस तरह का डायग्राम बना हुआ है ये क्या हो गया, सोल्डरिंग आयरन ये वाला, और ये हो गया आपका सोल्डरिंग। तो इस सोल्डरिंग आयरन को काम में न लेते समय सोल्डरिंग आयरन जो स्टैंड इसमें क्यों रखा जाता है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो देखो यह जलने व अग्नि को रोकता है, अतिरिक्त ऊष्मा को नियंत्रण करता है, सोल्डरिंग प्रक्रिया को बचाता है, संचालक को विद्युत। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें, जंक्शन बॉक्स में किस प्रकार का जॉइंट काम लेते हैं? तो वहाँ पर कौन सा काम लेते हैं, रेड टेल, पूंछ के समान, यानी लगभग जो ये वायर है, देखो यहाँ जो वायर दिख रहे हैं इनको लगभग पाँच पाँच एम एम निकाल के इनको एक दूसरे के ऊपर मिला के आगे के मुंह को हल्का सा इस तरह से, जब मान लो ये दो वायर है, इनको इस तरह से मिलाया और लास्ट मुंह को इस तरह से फैला के फिर इसमें जो पिन होती है उसमें लगा के बोल्ट कस देते हैं, यानी जो पेच है, तो रेड टेल जॉइंट। अब इस जॉइंट की बात करें, इस जोड़ का क्या नाम है, what is the name of the joint. Five पच्चीस नंबर क्वेश्चन का फटाफट आप जो है कमेंट बॉक्स में आप आंसर दीजिए, क्या इसका आंसर होगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, तो इस तरह से जॉइंट है, यहाँ एक जोड़ा यानी घड़जोड़ा सा बन रहा है इसमें, और जैसे घड़जोड़ा का नाम आ गया तो घड़जोड़ा कहाँ होता है, मेरिट के अंदर, तो ए ऑप्शन है is right answer. Scarf joint earthing के अंदर, वेस्टर्न यूनियन जोड़ लाइन की सिरोपिन लाइन में लंबाई बढ़ाने के लिए काम लेते हैं, ब्रिटानिया टी जोड़ उपभोक्ता को कनेक्शन देने के लिए। तो इस तरह से भी आप सॉल्व कर सकते हो कि जो मेरिट जॉइंट है ये कहाँ काम लेते हैं, ये भी मजबूती से सिरोपरी लाइनों में लंबाई बढ़ाने के लिए। स्कार्फ जॉइंट है अर्थिंग के अंदर, वेस्टर्न यूनियन जोड़ ये भी सिरोपरी लाइनों में, और ब्रिटानिया उपभोक्ता को कनेक्शन देने के लिए। तो किस प्रकार का जॉइंट है ये, married joint, A option is right answer. अगला क्वेश्चन छब्बीस नंबर, ब्रिटानिया टी जॉइंट का उपयोग क्यों करते हैं, सिरोपरी लाइन से उपभोक्ता को कनेक्शन देने के लिए, तो D option is right answer. Repairing कार्य, सर्विंग और रिपेयरिंग कार्य है के लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग विधि प्रयोग में ली जाती है, किस प्रकार की सोल्डरिंग विधि, सोल्डरिंग गरन के साथ सोल्डरिंग, तो यहाँ हो गया D, C option is right answer. अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर, डीप सोल्डरिंग विधि का उपयोग क्या है, जो डीप सोल्डरिंग है उस विधि का उपयोग क्या है, तो नरम सोल्डरिंग, पाइपिंग और केबल सोल्डरिंग, पीसीबी छोटे, जो डीप सोल्डरिंग में हो जाएगा C option is right answer, PCB. और दोस्तों कि आपको लगे कि ये थोड़ा फास्ट चल रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि फास्ट या फिर स्लो। देखो इन क्वेश्चनों में फास्ट का कोई नहीं है, बस आपको सीधे सीधे जो है इनके आपको आंसर याद रखना। जहाँ क्वेश्चन में समझाने की बात है वहाँ मैं समझा रहा हूँ अच्छी तरह से, और फिर भी अगर किसी प्रकार को दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर देना, किसी एक क्वेश्चन समझ में नहीं आया उसको रिपीट कर देंगे दोबारा। अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है, उनतीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, वेल्डेड बेल्टेड भूमिगत केबल में एक्स से अंकित भाग क्या होगा? बेल्टेड केबल या फिर स्क्रीन केबल, ये जो बेल्टेड केबल और स्क्रीन केबल है इनकी जो रेटिंग है उससे संबंधित O F R C ordnance factory में क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पूछा गया बेल्टेड केबल, बेल्टेड केबल में जो ये भाग चिन्ह दिया हुआ है इस जगह का, तो ये भाग कौन सा इसमें पूछा गया है। तो पर्सन फीलिंग और आर्मरिंग लेड सी, तो ये क्या हो गया, सी इसका राइट आंसर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें तीस नंबर, कौन सा कुचालक पदार्थ भूमिगत केबल में गर्म यौगिक की तरह डाला जाता है? तो गर्म यौगिक की तरह डाला, कौन सा पदार्थ भूमिगत केबल में गर्म यौगिक की तरह डाला जाता है? तो यहाँ पर आपको बताना है। देखो पॉली अमीन हाइड्रन ये भी नहीं डालते हैं, कास्ट और, तो यहाँ क्या हो जाएगा, C option is right answer, bituminous यौगिक इसमें डाला जाता है, ये ध्यान रखना। अब वही बात अगला क्वेश्चन भूमिगत करके है, केबल संबंधित आ गया वापस। भूमिगत केबल में बेंडिंग का उद्देश्य क्या है? जो बेंडिंग है, बेंडिंग का उद्देश्य क्या है? तो बेंडिंग क्या करता है, जो धातु होती है, धातु का क्या करता है, क्षरण से बचाव करता है। तो केबल के यांत्रिक, केबल की नमी, आर्मरिंग और ये डी ऑप्शन, तो ये क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, भूमिगत केबल किस प्रकार के दोष का, के दोष को ज्ञात किया जाता है? ठीक है, भूमिगत केबल में किस प्रकार के दोष को ज्ञात किया जाता है? तो भूमिगत केबल में कौन सा दोष होता है, लूप टेस्ट, लूप मरे टेस्ट, तो ए ऑप्शन। ठीक है, अब देखो यहाँ पर दिया हुआ सात, यदि एक हुए चालक को सात बटा एक पॉइंट चालीस से अंकित किया जाता है तो एक पॉइंट चालीस क्या दर्शाता है? देखो एक पॉइंट चालीस की मैं बात करूं तो पहले बात करें सात की, कि सात इसमें क्या दर्शाएगा। तो जो सात है कि इसमें क्या है, जैसे सात बटा ये हो गया एक पॉइंट चालीस, तो इसमें सात चालक तार है। कितनी चालक तार है? सात चालक तार है और प्रत्येक का व्यास क्या है, एक पॉइंट चालीस एम एम। तो पर यहाँ पर क्या दर्शाया गया, प्रत्येक चालक तार का व्यास, ये प्रत्येक चालक तार का व्यास, यहाँ व्यास छूट गया, तो प्रत्येक चालक तार का व्यास डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन का नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, और इस तरह के क्वेश्चन आते हैं आपको जब भी मान लो एल्यूमिनियम की क्या पूछा है, चालकता, चालकता पूछते हैं, एल्यूमिनियम चालकता का मान क्या होता है पैंतीस महो प्रति मीटर, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट आंसर। दोस्तों यहाँ आपसे पूछा है एल्यूमिनियम की चालकता, अब आपसे क्वेश्चन घुमाकर अगर पूछे तो इसमें एल्यूमिनियम की प्रतिरोध, यहाँ पर कंडक्टिविटी का मान पूछा है तो आपको रेजिस्टिविटी का भी मान पूछा है। रेजिस्टिविटी के मान की बात करूँ प्रतिरोध का ओम मीटर, जिससे सबसे कम प्रतिरोधकता किसकी होती है, चांदी की, और कितनी होती है एक पॉइंट बासठ गुणा दस घात आठ ओम मीटर। ठीक है, तो उसी तरह एक पॉइंट बासठ, एक पॉइंट बहत्तर और यहाँ दो पॉइंट दो पॉइंट बहत्तर और दो पॉइंट चौरासी, तो एल्यूमिनियम तीसरे नंबर पे आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन की बात करें, केबल की अतिरिक्त अतिरिक्त धारा सुरक्षा रेटिंग क्या होती है, तो वही पावर फैक्टर के हिसाब से क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका जीरो पॉइंट आठ। तो पैंतीस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ जो राइट आंसर है सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, भूमिगत केबल में, छत्तीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, भूमिगत केबल में उदासीन चालक का आकार फेज चालक की तुलना में होता है, यानी उदासीन न्यूट्रल तार का, किसका, न्यूट्रल तार का जो आकार होता है फेज तार की तुलना में क्या होता है, उससे छोटा होता है, अर्थात उससे आधा होता है। तो यहाँ हो जाएगा B option is a right answer, एक बटा दो होता है मुख्य तार की अपेक्षा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, इस औजार का नाम, तो सी ऑप्शन कर्पिंग टूल। ये माइक्रोमीटर और माइक्रोमीटर में पाठ्यांक, तो देखो यहाँ पर कितना मान दिया है इसमें चार, कितना मान दिया हो इसमें चार, इसको राइज कर देते हैं वापस। अब चार, इसको जो इसके पाठ्यांक है, इस पाठ्यांक के हिसाब से इसका मान आपको यहाँ देख के बताना है। तो पाँच ये भी नहीं होगा दोनों, अब होगा ये चार पॉइंट पचपन और चार पॉइंट जीरो पाँच में से होगा, इन दोनों में से इसका राइट आंसर होगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो उनतालीस में अगर इससे बात करें तो देखो चार और ये आ रहा है पाँच पे, इस पे आ रहा है पाँच, तो यहाँ हो जाएगा सी लगभग। इसको आप थोड़ा झूम करके देखोगे तो बिल्कुल एग्जिट का चार पॉइंट पचपन इसका मान रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर उनतालीस में सी चार पॉइंट पचपन। चालीस नंबर क्वेश्चन, वाहनों की बॉडी के सुधार हेतु सोल्डरिंग की कौन सी विधि प्रयोग में ली जाती है? तो यहाँ जलवा के साथ सोल्डरिंग, सोल्डरिंग विथ फ्लेम काम में ली जाती है, ध्यान रखना ना। और एक और देखो यहाँ पर ये क्वेश्चन, वाहनों की बॉडी और बॉडी से संबंधित अगर मैं बात करूँ, बॉडी को पेंट करते हैं ना, पेंट में क्या काम लेते हैं, चमकदार पेंट बना लें, उसमें माइका अभ्रक काम में ली जाती है ना। अभी हाल ही कोई एग्जाम पूछा गया था इसलिए याद आ गया बॉडी के नाम से, ठीक है। गुथे हुए चालक का ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है? गुथे हुए चालक का ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है? तो ठोस चालक की तुलना में गुथे हुए चालक का क्या है, अधिक लचीला होता है। B option is right answer. अगला क्वेश्चन है बयालीस, सोलह एम्पियर केबल, सोलह एम्पियर केबल की धारा क्षमता क्या है? यदि अधिक, यदि अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा द्वारा, धारा सुरक्षा द्वारा सुरक्षित है। तो बयालीस नंबर क्वेश्चन जिस तरह से अभी लास्ट जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन था अपना बत्तीस एम्पियर वाला, तो उसी तरह से इस क्वेश्चन को सोल्व करना है और सोलह गुणा आप करो जीरो पॉइंट आठ, तो लगभग वही आएगा। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन तेरह एम्पियर। इसको वही पावर फैक्टर के हिसाब से आप करना है, कोस पाई बराबर आर बटा जेड ओ, इसका मान कितना होता है जीरो पॉइंट आठ से आप गुणा करो तो सोलह गुणा जीरो पॉइंट आठ लगभग मान कितना आएगा बी के आसपास, है ना, बी वाला तेरह एम्पियर।
अगला क्वेश्चन देखो, बारहवीं क्लास से आप पढ़ते हो और दसवीं बारहवीं से बिजली की मात्रा, तो इसके ऊपर ज़्यादा अपन बहस नहीं करेंगे, कुलाम, ठीक है। और यदि आपको इसके बारे में ज़्यादा पूरा विस्तार पूर्वक कि, किस तरह से कुलाम आता है, कौन कौन से मात्रा क्या होते हैं, तो आप जो क्लास है बेसिक क्लास डली हुई है चैनल का जो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। आगे बात करते हैं चौवालीस नंबर क्वेश्चन की, सोल्डरिंग विधि का नाम है, इस सोल्डरिंग विधि का नाम है, तो यह जो विधि है यहाँ पे सोल्डरिंग गन दिया हुआ है ये, तो ठीक है, सोल्डरिंग गन दिया हुआ है, तो डीप सोल्डरिंग, सोल्डरिंग आयरन, तो चौवालीस सोल्डरिंग गन, सोल्डरिंग जलवा के साथ सोल्डरिंग, तो यहाँ सोल्डरिंग गन हो गया, तो सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस, विद्युत वाहक बल ज्ञात करने के लिए किस सूत्र का प्रयोग किया जाता है? विद्युत वाहक बल ज्ञात करने के लिए किस सूत्र का प्रयोग में लिया जाता है? सूत्र की मैं बात करूं तो सूत्र होता है ई बराबर इनके अकॉर्डिंग, देखो यहाँ विभवांतर माइनस वोल्ट नहीं होगा, विभवांतर प्लस वोल्टेज पाथ, विभवांतर वोल्टेज पाथ बटा टू, अगर यहाँ पर बे किए बटा दो था तो राइट सही हो सकता था, विभवांतर बटा दो वोल्टेज, तो यहाँ देखो विभवांतर प्लस वोल्टेज पाथ, तो ये हो गया वी प्लस वोल्टेज ड्रॉप, तो बी ऑप्शन क्या हो गया इसका राइट आंसर। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना यहाँ पे है पैंतीस नंबर व क्वेश्चन नंबर छियालीस। जब पैंतीस नंबर क्वेश्चन और छियालीस नंबर क्वेश्चन को आप पढ़ोगे तो लगभग क्वेश्चन आपको दोनों सेम दिखेंगे। जब आप इसकी हिंदी पढ़ोगे तो हिंदी में लग क्वेश्चन लगभग आपको सेम, जबकि आप इसकी इंग्लिश पढ़ोगे तो इंग्लिश में कुछ थोड़ा सा इसमें आपको चेंजिंग मिलेगा, और वही जो थोड़ा सा चेंजिंग मिल रहा है, कुछ एक शब्द या दो शब्द जो मिल रहे हैं चेंजिंग, वहीं से ये क्वेश्चन अपना चेंज होगा। देखो क्वेश्चन की अपन बात करते हैं तो क्वेश्चन पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, केबल की अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या है? और छियालीस नंबर क्वेश्चन की बात करूँ, केबल के पास की अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या है? देखो यहाँ इसमें पास दिया हुआ, इसमें नहीं दिया हुआ। अब इस क्वेश्चन को अपन इंग्लिश में पढ़ते हैं। देखो what is the current rating factor for a cross axis current. देखो यहाँ पे क्या दिया है इसमें क्रॉस एक्सिस करंट, ये वाला जो पॉइंट है इसमें यहाँ पे आपको इसको ध्यान रखना है, क्रॉस एक्सिस करंट। अब देखो इसमें पैंतीस नंबर क्वेश्चन में what is the rating factor of cable provide the crosses axis, यहाँ पे क्या दिया हुआ है क्रॉसेस एक्सिस, यहाँ दिया हुआ क्रॉसेस एक्सिस और यहाँ दिया हुआ क्रॉस एक्सिस। बस यहीं से क्वेश्चन अपना टर्न ओवर ले चुका है कि कर जो क्वेश्चन है इसी के यहाँ पर जो है आंसर अपना इसी के दोनों के अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर है चेंज हो गया। क्रॉस एक्सिस का जो मान होता है यानी कि वो क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर सी जीरो पॉइंट इक्यासी, जबकि क्रॉस एक्सिस का जो मान होता है वो होता है एक पॉइंट तेईस। अब क्रॉस एक्सिस और क्रॉस एक्सिस मान किस तरह से होता है, जीरो पॉइंट इक्यासी क्या होता है, ये होता है केबल का, केबल की जो रेटिंग होती है, पावर जो फैक्टर रेटिंग होती है उसका मान कितना होता है, जीरो पॉइंट इक्यासी। अर्थात केबल की जो फैक्टर रेटिंग होती है, फैक्टर जो केबल की जो फैक्टर रेटिंग होती है उसका मान होता है जीरो पॉइंट इक्यासी। और ये भी केबल की फैक्टर रेटिंग होती है उसका मान होता है एक पॉइंट तेईस। लेकिन यहाँ पर ये जो केबल की रेटिंग है, ये जो यहाँ मान दिया हुआ है केबल की रेटिंग जीरो पॉइंट इक्यासी, ये क्या है, सी ऑप्शन, यह है केबल की क्रॉस एक्सिस फैक्टर रेटिंग। कौन सी है, केबल की क्रॉस एक्सिस फैक्टर रेटिंग जीरो पॉइंट इक्यासी और केबल की क्रॉस एक्सिस फैक्टर रेटिंग का मान कितना होता है, एक पॉइंट तेईस। तो यहाँ पर तो जो राइट आंसर रहेगा वो सी रहेगा, और यहाँ भी दोनों जगह सी, लेकिन यहाँ पर मान जीरो पॉइंट इक्यासी और यहाँ पर एक पॉइंट तेईस इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सभी से निवेदन है कि जो वीडियो का जो लिंक है वो अधिक से अधिक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, ठोस चालक की तुलना में गुथे हुए चालक, ये क्वेश्चन रिपीट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, कम लचीला कठोरता, कम लचीला, कम गलनांक, तो B option is right answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, तो सोल्डरिंग विधि का नाम, जो सोल्डरिंग विधि है इस सोल्डरिंग विधि का आपको नाम बताना है। तो कौन सी सोल्डरिंग विधि है, तो डीप सोल्डरिंग, ब्लो लैंप के साथ सोल्डरिंग, सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग, तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग। तो कौन सी विधि हो जाएगी ये, तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन में हो जाएगा डी ऑप्शन राइट आंसर। अब अगला क्वेश्चन है, सोल्डरिंग में ठंडे सोल्डर दोष का कारण क्या है? ठंडे सोल्डर का दोष का, का जो ठंडे सोल्डर दोष का कारण है क्या है? तो अपर्याप्त उष्मन, अत्यधिक उष्मन, सोल्डरिंग गलन, तो उच्च वाट। तो यहाँ हो जाएगा बी ऑप्शन का राइट आंसर। तो कुछ उनचास नंबर क्या हो जाएगा, B option is right answer. और किसी क्वेश्चन दोस्त के अगर समझ में नहीं आया क्वेश्चन तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, क्या होता यदि वोल्ट मीटर को एमीटर की तरह जोड़ा जाए। तो पहले अपन बात करते हैं जो वोल्ट मीटर और एमीटर जो होता है उसको किस किस क्रम में जोड़ा जाता है। तो यहाँ पहले बात करते हैं वोल्ट मीटर। तो जो वोल्ट मीटर होता है उसको अपन जोड़ते हैं समांतर क्रम में। किस क्रम में जोड़ा जाता है? समांतर क्रम। ये से वोल्ट मीटर हो गया, इसको इस इस बैटरी को जोड़ना है तो ये प्लस माइनस इस तरह से ये क्या किसमें जुड़ गया? वोल्ट मीटर। और यदि इस परिपथ में मान लो यहाँ पे क्या है, ये कोई लैंप वगैरह लगा दिया गया है और इसमें यदि आपको एमीटर जोड़ना है तो यहाँ पर ये किस क्रम में जुड़ेगा? श्रेणी में। जो एमीटर होता है वो तो जुड़ता है श्रेणी में और वोल्ट मीटर जुड़ता है समांतर में। यदि एमीटर को वोल्ट मीटर की तरह जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? शॉर्ट सर्किट, जबकि ये ओपन यानी कि एक श्रेणी में बन जाएगा। तो यहाँ पर पाठ्यांक का मान पूछा है तो वोल्ट मीटर को एमीटर की तरह जोड़ेंगे तो क्या होगा? कम पाठ्यांक दर्शाएगा। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? Right answer, A option is right answer. Next question है अपना इक्यावन नंबर क्वेश्चन, तो जूम कर लेते हैं इसको। और जितने साथी सेशन से जुड़ चुके हैं और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इक्यावन नंबर क्वेश्चन, अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या उदाहरण है? यानी कि अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा, आपको अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा प्रदान करनी है तो वहाँ इनमें से कौन सा उपकरण आप यूज़ में लोगे? ठीक है, तो एमसीबी, एमसीसीबी, फ्यूज और पुनर्तार। तो यहाँ पर सामान्यतः आप क्या काम लोगे? डी ऑप्शन, क्योंकि ये सब महंगे होते हैं तो अपने को अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या काम लेना है? रिवायरेबल फ्यूज, पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज, यानी कि डी आंसर अपना राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन बावन नंबर क्वेश्चन, इसकी अपन बात करें, विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर उपयोग में लिया जाता है? विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर उपयोग में लिया जाता है? Insulation, insulated conductor, insulated solid conductor, bare conductor, दो बोर और दो कोर कंडक्टर। तो यहाँ होता है बेर कंडक्टर काम में लिया जाता है। तो यहाँ राइट आंसर क्या हो गया इसका? C option is right answer. तो दोस्तों इसी के साथ जो कि आज के अपने बावन क्वेश्चन है, यानी कि जो module paper थर्ड है वो अपना कंप्लीट होता है। अब जो नेक्स्ट क्लास है उसमें हम बात करेंगे module paper फोर्थ के। और इसी के अलावा जो चैनल है उस पर जो सेकंड ईयर क्लास है उसकी भी क्लास डली हुई है और जल्दी जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन उसकी भी क्लास अपलोड कर दी जाएगी। और जो क्लास थी, जो वीडियो था, उसमें किसी प्रकार कोई दिक्कत हो या कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो आप उनके जो कमेंट क्वेश्चन जो नाम लिख के किस कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर लिख के आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज की क्लास आपकी यहीं तक। Thank you, have a nice day.